जनता के खून पसीने के टैक्स के पैसे से विधायक की गाड़ी में फोकट में डीजल भरता है। इस तरह से करौली में खुले में जंगल राज और लूट का माहौल है। प्रधानमंत्री स्वच्छता कार्यक्रम के तहत केंद्र सरकार ने करौली नगर परिषद को 30 वाहन भेजे थे, जिनमें से 28 वाहन नाकारा खड़े हुए हैं। दूसरी तरफ स्वच्छता कार्यक्रम में 50 लाख रुपए प्रति माह लगभग 800 सफाई कर्मचारियों से संविदा पर करौली शहर को स्वच्छ रखने के लिए लगाए गए हैं और उनका भुगतान भी प्रति माह किया जा रहा है कागजों में। शहरी रोजगार योजना में 1500 सफाई कर्मी लगे हुए हैं और एक से दो केवल स्थायी कर्मचारी हैं। आज इसके बावजूद 2400-2500 कर्मचारी होने के बावजूद करौली शहर की गली गली कचरे से हटी पड़ी है। मैं कह सकता हूं राजस्थान का सबसे गंदा शहर है तो कोई करौली है। और वहां पर हो क्या रहा है, तीस में से 28 वाहन बंद हैं, बंद पड़े हैं और उन 28 वाहनों के नाम पर, सारे वाहनों के नाम पर पूरा के पूरा पैसा चेयरमैन साहब की गाड़ी, चेयरमैन के पुत्र अमीनुद्दीन खान, उनके दो वाहन हैं, उनकी दो जेसीबी हैं। उसके साथ साथ विधायक लाखन मीणा, उनकी गाड़ी नंबर फॉर्चूनर 1490, वो गाड़ी ने दो वर्ष से आज तक एक रुपये का भी डीजल कभी बाजार से नहीं खरीदा। नगर परिषद के उसी संबंधित पेट्रोल पंप से वो अपनी टंकी फुल कराते आए फोकट में। जनता के खून पसीने के टैक्स के पैसे से विधायक की गाड़ी में फोकट में डीजल भरता है, चेयरमैन की गाड़ी में भरता है, आयुक्त की में भरता है। यहाँ तक कि, कि आयुक्त के बुआ का लड़का, मामा का लड़का, विधायक के चार पांच गुर्गे, कमिश्नर के निजी बस, स्कूल की बस, और इनके गांव में भी जरूरत पड़ती है तो ये कर्मचारी हैं, ये जरी कैनों से, ड्रमों से पेट्रोल और डीजल वहां घर पे पहुंचा के आते हैं। इस तरह की बंदरबांट और लूट मची हुई है। अब तक लगभग 18 से 20 करोड़ रुपए का घोटाला चेयरमैन और आयुक्त और लाखन सिंह मीणा के संरक्षण में, और इनको शांति धारीवाल जी द्वारा संरक्षण प्राप्त है। इस आयुक्त को संभागीय आयुक्त ने करौली के कई पार्षदों की शिकायत पर भ्रष्टाचार के चलते हटा दिया था, एपीओ कर दिया था, लेकिन शांति धारीवाल जी ने तीन दिन बाद उनको वापस लगा दिया। और इनको लगाना भी हाई कोर्ट के नियमों के, उनके आदेशों की अवमानना है। उसके बावजूद एक सहायक अभियंता होकर के आयुक्त पद पर बने हुए हैं। पूरी करौली की नगर परिषद के ऑफिस में आप कभी जाके अवलोकन करके देखें, एक भी कर्मचारी आपको नहीं मिलेगा। पांचना कॉलोनी में एक फ्लैट है, उस फ्लैट से ही ऑफिस चलता है, रात को ऑफिस चलता है, दिन में बंद रहता है। शहर में जो रोड लाइट लगनी है, वो रोड लाइट आज भी उस पांचना कॉलोनी के फ्लैट में पड़ी हुई है। ढाई सौ रोड लाइट आपको वहां से मिलेंगी। वो रोड लाइट भी अपने रिश्तेदारों के गांवों में पहुंचाई जा रही है। इस तरह से करौली में खुले में जंगल राज और लूट का माहौल है। हम राज्य सरकार को आगाह करते हैं कि ऐसे प्रधानमंत्री स्वच्छता कार्यक्रम का जो मोदी जी ने सपना देखा कि भारत स्वच्छ बने, करौली भी स्वच्छ बने, पर इन लोगों ने स्वच्छता कार्यक्रम से पहले जैसा करौली रहता था उसको और भी बदसूरत और गंदा शहर बना दिया है।